हिलू फ्रेंग्स मैं अनामिका मेरी कीचिन में आप सरी का स्वागत है फ्रेंग्स आज में लेक्सों प्याज की खटी मिठी बहुत ही सट्पटी चट्नी की रेश्पी लेकर आए हूँ ये चट्नी आप जुरूर ट्राइक दियेगा ये चट्नी बड़ा पाउ शमोशा आलू पडाठा तंदूरी या नौन के साथ खाई ये बहुत ही मज़ेदार लगता है ये लंस दीनर में कभी भी खा सकते हैं फ्रेंट इस रेश्पी को आपको ट्राइब करना बनता है और मेरे चैनल को लाइफ, सब्सक्राइब और शेयर फिरूर कीजिए तो चलिए हम फटा-फट इसे बनाना शुरू करते हैं चट्नी बनाने के लिए सबसे पहले हम ड्राइब मशारा तयार करेंगे तो यहां पे हमने लिया है एक बड़ा से मजीरा, थोड़ा सा धनिया, थोड़ा सा क्लावजी, थोड़ा सा शौफ और थोड़ा सा लाल मिर्च यह ड्राइब मशाला हम एक शाथ में रोश्ट करेंगे तो यहां पे हमें कडाही गरम करके और फ्लेम को एकड़म स्लो कर देना है और इसे तब तक रोष्ट करना है जब तक इसका मौशर चला नजा है इसमें से तेल फोड़ा फोड़ा दिखने लगे कितने दे तक हमें भूनना है ध्यान रहे फ्लेम हम एकड़म स्लो रखेंगे औ तो अपना ध्राई मशाला जल जाएगा, हमने शुखे मशालई को 3-4 मिनट तक एक दर श्रोप खेंके भून लिया है, आप देख सकते हैं, इसमें खनक की आवाज आ रही है और फुश्बो भी आ रही है, तो आप समझ सकते हैं कि अपना मशाला भून चुका है, इसे हम एक श अंधा होगा, तब हम इसे मीकसर जाब में तीसेंगे, और इसी कडाही में हम तब तक अपना लहसुन प्यास भूनेंगे, क्योंकि ये लहसुन और प्यास की चटनी है, तो यहां पे हमने एक छोटा चमच तेल ले रखा है, तेल को हम गरम होने देंगे, तेल गरम हो चुका है इसमें, हम चार बड़े बड़े प्यास काटके डाल देंगे, तो प्यास को हमें रॉवभी क्रोफ करना है, तो प्यास को में लवभी क्रोफ करना है है।। क्यास से साथ ही बदाव कहा है लगेशन तो यहां पर हमने दो बड़े लशूर्ण को खीज हजाती ले लिया है तो एक पी प्यक्षिन नहीं स्वेशन को खीजाती लिया है यह एशी प्यक्षिन है कि पहनी है दुझ्टी नहें प्रकारण है अब देख सकते हैं प्याज को हमने तक भून लिया है यहां पे हम डालेंगे 5 से 6 इंबली इंबली वही है इसे हम डालोल में डालते हैं इसे भी हम प्याज के साथ खलका का भून लेंगे यह अपनी लेक्षू प्याज की 30 मिठी चट्टी बहुत की देजोर तयार होने वाली ह कि अब देख सकते हैं अपने प्याज लशो भून चुका हैं कि यह फ्लेम को आफ टेनगे और इसे हां ठंडा होने देंगे जैतक कि यह घंडा हो रहा है तब तक हम ट्राइख मसाल्서 को पीष लेते हैं तो यहां पर हम छोटा वाला मिक्सर जार लेंगे, क्योंकि अपनी सुख्य मसाले की क्वांटीटी कम है, बड़ा वाला में अगर हम पीसते हैं, तो यह फैर जायेगा, बारीक से थीश नहीं पाएगा, तो हमने इसको छोटे वाले जार में घंड लिया है, चलिए हम इसको पी पीस लेते हैं, तो आप देख सकते हैं, अपनी ट्राई मसाला जो है, उप पीस चुकी है, तो हमें ऐसी ही दरदरी डालना है, नहीं तो क्या होगा, इसका टेश्ट नहीं आता है, तो चलिए हम अब प्याज और लेसून ले आ रहे हैं, जार में भड़के, हमने इसी जार का मैशाला दुसरे में ट्रांसफर करके और प्याज लेसून भर लिया है, अब हम ढ़क्तन लगा के इसे भी पीस लेंगे, तो चलिए हम इसे पीस ले करेंगे, तो अपनी चटनी गाड़ी है, तो हम थोड़ा सा एक चमच पानी डाल के और फिर से पेस तो हम इसी कडाही में फिर से एक चमच तेल लेंगे और तड़का तयार करेंगे, तो आपने देख लिया, एक ही कडाही में अपनी चटनी बनके तयार हो रही है, कोई दुसरा बरतन, ज्यादा जन चट, न ज्यादा मगज मारी, बहुत ही आसानी से ये चटनी तयार हो जात तीनों को हम डाल के अच्छे से तड़का लेंगे, हम चलाते हुए तड़का को तयार करेंगे, आप देख सकते हैं, ये चटनी का तड़का कितना सुंदर दिख रहा है, जब कभी ये प्रंच मुह में आता है, चने दाल, उड़त दाल का, तो चटनी की स्वाल में चार्चा दाल के अचार, आप धाल सकते हैं, हलका खाप आपना खोड़का क्रें की आवाज आने लगी थे तो हमें दवने बिलकू नहीं देना है, इसी एच्छे से हमें ये चतनी डाल देना है, दिख लुखका है बेखता बेख्युक्त द़आ लेंगे, जच्छे सिर जा लेंगे, अब भी चट्टी में बहुत चाठी है इतनी चाठी जाती है अगर ज़रूरत करें तो आप पोड़ा सा और पानी आड़ कर सकते हैं और इसे हम उबाल आने तक टब्के में पकाएंगे अब भी चट्मी में वाल आ चुकी है, यहां पे हम डालेंगे यह द्राई मशाला, जिसे हमें रोश्ट करके वीकसर जाड़ में दददाती से लगता था, यही चट्मी की स्वार बढ़ाती है, और इसे हम मिक्स कर लेंगे, श्वार के लिक्सार है, यहां पे नमच आयर तो चट्मी है, फोड़ी चट्पटी होनी चाहिए, और कलर अपना अच्छा दिखे, इसके लिए यहां पे हम एक चमच शिम्ना मिर्च डाल रहे हैं, शिम्ना मिर्च तीखा कम होता है, पर दिखने में कलर सिंदर लगता है, तो यहां पे हमें मिर्च डाल लिया, अगर आप अच्रमच खल्दी पॉडर डाल लेंगे, और इसे भी मिक्स करके एक उबाल तक पका लेंगे, तो फ्रेंज आप देख सकते हैं, अपनी चट्मी की कलर, उसका तड़का और फिशू भी आ रही है, क्यूंकि हमने शौफ्टी रा का पॉडर बनाया है, तो अब हम प्ले आज लेस्न की चट्पटी, खट्टी, मिठी चट्नी बनाना कितना आसान है, तो इस चट्नी को आप ही जरूर प्राइक कीजिएगा, ये चट्नी बड़ा पाव हो, शमोशा हो, या कई रेश्पी के साथ खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है, फ्रेंज ऐसा चट्नी आप खा के एक बार हमें कॉमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए कि आपको ये चट्नी कैसी लगी, तो अगर अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर कीजिए, धन्यवाद